हेलो फ्रेंड्स, Ratna ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाकर रेडी कर रहे हैं मिल्क केक। ये बहुत ही टेस्टी मिठाई है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। किसी भी ख़ास फेस्टिवल में आप इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं, जैसे अभी राखी का त्यौहार आ रहा है। तो आइए हम इसे शुरू करते हैं बनाना और पहले देख लेते हैं कि इसमें हम क्या-क्या ले रहे हैं। फुल क्रीम दूध लेंगे दो लीटर, शुगर ले रहे हैं डेढ़ सौ ग्राम, हरी इलायची की पाउडर ले रहे हैं दो से तीन चुटकी और fresh lemon juice one teaspoon. अब हम सबसे पहले उस बर्तन को लेंगे जिसमें हमें मिल्क केक का मिक्सचर को रखना है। इसे हम घी से ग्रीस कर लेंगे इस तरह से और इसे रेडी करके रख लेंगे पहले। ये हो गया। अब हम एक नॉन स्टिक कढ़ाई में दूध को निकाल लेंगे। दूध भी हमने निकाल लिया और गैस को ऑन कर लेते हैं और हाई फ्लेम पर इसे हम उबलने के लिए छोड़ देते हैं सामने रहकर ही। थोड़ी देर के बाद दूध उबल चुका है। अब अब हम इसे चलाते हुए बिल्कुल आधे से भी कम होने का इंतज़ार करेंगे, लेकिन फ्रेंड्स बिल्कुल सामने रहकर, ये काम बिल्कुल सामने रहकर ही करना ठीक रहेगा। तो हम गैस को फुल फ्लेम पर, ताकि जल्दी दूध हमारा गाढ़ा हो जाए, इस तरह से चलाते हुए ये काम पूरा करें और दूध को बिल्कुल भी ना छोड़ें, क्योंकि ये नीचे से लग भी सकता है। तो हमें दूध को बिल्कुल हमेशा चलाते ही रहना चाहिए ताकि दूध नीचे से लगे भी ना और दूध एक जैसी कंसिस्टेंसी में भी रहे। ये दूध अब काफ़ी गाढ़ा हो गया है, ये आधा सूख चुका है। थोड़ी देर इसे हम और सूखने देते हैं और तब तक नींबू का रस निकाल लेते हैं। तो गैस को हम कम कर देते हैं तब तक और नींबू का रस निकाल लेते हैं। मीडियम साइज़ का नींबू हमें लेना है और ये आधा नींबू हम निचोड़ेंगे, इसका रस निकालेंगे। ये आधी नींबू का रस में दो तीन चम्मच पानी मिला लेंगे हम और इसे छान लेते हैं छलनी से। इसे इस तरह से छान कर अब हम इसे दूध में इस तरह से डाल लेंगे और इसे तीस से पैंतीस सेकेंड के लिए छोड़ देंगे ऐसे ही बिना चलाए। और उसके बाद हम इसे फिर से मिक्स करना शुरू करेंगे, चलाना शुरू करेंगे। इसे इसी तरह से कंटिन्यू चलाते रहेंगे। अब इसमें दाने जो छोटे-छोटे बने हैं वो आसानी से दिख रहे हैं। मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ये बहुत छोटे-छोटे दाने बनकर रेडी हो गए हैं और बहुत ही सुंदर लग रहा है ये। तो इसे हमें और सुखाकर गाढ़ा करना है। ये देखिए, ये अब दूध सूख चुका है, इसमें हम इलायची की पाउडर और चीनी दोनों ऐड कर लेते हैं और इसे भी मिक्स कर लेते हैं। इसे भी हम थोड़ी देर सुखाएँगे ताकि चीनी से निकला हुआ लिक्विड भी सूख जाए अच्छी तरह से। ये देखिए, ये अब कुछ टाइम बाद इस तरह का हो गया है सूख कर। ये अब रेडी है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे ग्रीस किए हुए बर्तन में डाल लेते हैं गरम गरम। इसे इस तरह से डालकर हम चारों तरफ़ से इस तरह से जाँत जाँत कर सेट कर देते हैं और इसे ढक कर 24 आवर्स के लिए 24 घंटे के लिए छोड़ देते हैं सेट होने के लिए, ठंडा होने के लिए। ये 24 घंटे हो गए हैं और ये पूरी तरह से जम गया है। तो इसे हम साइड साइड से चाकू के सहारे पहले
इस तरह से कर देते हैं ताकि ये आसानी से साइड से छूट जाए और थोड़ी सी गैस दिखा देते हैं बिल्कुल लो फ्लेम करके पाँच से छः सेकेंड के लिए ताकि नीचे से हल्का मेल्ट हो जाए ये, घी मेल्ट हो जाए, जो चिपका होगा वो आसानी से छोड़ देगा निकालते वक्त। गैस को बंद कर देते हैं।
और इसे हम इस तरह से पलट कर निकाल लेंगे। ये हो गया। अब इसे थोड़ी देर के लिए हम छोड़ेंगे ताकि जो भी मेल्ट हुआ हो वो सेट हो जाए और उसके बाद हम इसे चाकू से काट लेंगे, पीसेस बना लेंगे इसका। इस तरह का हम पीसेस रेडी कर रहे हैं। ये हो गया हमारा पीसेस रेडी। ये हो गया। अब मैं थोड़ा सा केसर इसमें यूज़ कर रही हूँ। इसे मैंने एक घंटे पहले फुला कर रख दिया था, इसमें कलर आ गया है। अब इसके ऊपर मैं थोड़ा थोड़ा केसर लगा रही हूँ ताकि सुंदर लगे। और ये है मिल्क केक तैयार फ्रेंड्स। तो कैसी लगी ये रेसिपी? अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबाएँ और हमें सब्सक्राइब करें।
तो अब आप भी इसे अपने घर पर बनाइए और इन्जॉय कीजिए इस फेस्टिवल को, राखी को। तो फ्रेंड्स, अगले वीडियो में अगले रेसिपी के साथ फिर से मिलूँगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Bye bye.